आज हम नया पाठ यह दन्तुरित मुस्कान पढ़ेंगे। जन कवि नागार्जुन द्वारा रचित इस कविता के सरल अर्थ के साथ मैं हूं सोहनलाल शर्मा। उससे पहले इस कविता के रचयिता नागार्जुन जी का एक परिचय हम प्राप्त कर लेते हैं। हिंदी और मैथिली के अप्रतिम लेखक और कवि नागार्जुन का जन्म बिहार के दरभंगा जिले के सतलखा गांव में सन 1911 में हुआ। उनका मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र था। घुमक्कड़ी और अक्खड़ स्वभाव के धनी नागार्जुन ने अनेक बार संपूर्ण भारत की यात्रा की। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनका देहांत हो गया। नागार्जुन की प्रमुख कृतियां हैं युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, और बलचनमा इत्यादि। नागार्जुन ने कविता के साथ साथ उपन्यास और अन्य गद्य विधाओं में भी लेखन किया है। मातृभाषा मैथिली में वे यात्री नाम से प्रतिष्ठित हैं। छायावादोत्तर दौर के, यानी छायावाद के बाद का जो दौर था, उसके वे अकेले ऐसे कवि हैं जिनकी कविता गांव की चौपालों और साहित्यिक दुनिया में समान रूप से लोकप्रिय रही है। उन्हें आधुनिक कबीर और जन कवि कहा जाता है। अब हम कविता यह दन्तुरित मुस्कान की व्याख्या करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इस कविता के बारे में जान लेते हैं कि क्या कुछ है इस कविता में। इस कविता में छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर कवि के मन में जो भाव उमड़ते हैं उन्हें कविता में अनेक बिंबों के माध्यम से प्रकट किया गया है। और ये जो कवि हैं जो बच्चे की इस मुस्कान पर मोहित हो रहे हैं, ये एक लंबे समय के बाद में बच्चे से मिल रहे हैं। एक तरह से ये उनकी पहली मुलाकात है, क्योंकि वो बाहर घूमते रहे हैं और उन्हें अब अवसर मिला है इस बच्चे से मुलाकात करने का। तो आगे कवि का मानना है कि इस सुंदरता में ही जीवन का संदेश निहित है। इस सुंदरता की व्याप्ति यानी उसका फैलाव, प्रसार कुछ ऐसा है कि कठोर से कठोर मन भी पिघल जाए। इस दंतुरित मुस्कान की मोहकता तब और बढ़ जाती है जब उसके साथ नज़रों का बांकपन जुड़ जाता है। तो चलिए अब हम इसका भावार्थ कर लेते हैं। तुम्हारी ये दंतुरित मुस्कान मृतक में भी जा डाल देगी जान। कवि शिशु की सुंदरता पर मुग्ध है, मोहित है।
वह शिशु को संबोधित करते हुए कहता है कि तुम्हारे दंतुरित यानी नए नए जो दांत हैं, नए नए दांतों वाली ये जो मुस्कान है, ये इतनी मनमोहक है कि यह एक मृतक में भी, एक मुर्दे में भी जान डाल सकती है। अर्थात तुम्हें कोई निराश, हताश, मृतप्राय व्यक्ति भी देख ले तो उसमें प्राणों का संचार हो जाए, वह भी जीवित हो उठे, खिल उठे। तुम्हारी मुस्कान जीवनदायिनी है। अगली पंक्ति, धूली धूसर तुम्हारे गात, छोड़कर तालाब मेरी झोंपड़ी में खिल रहे जलजात। धूली धूसर का अर्थ होता है धूल से सने हुए, गात का अर्थ है शरीर और जलजात का अर्थ है जो जल से उत्पन्न है, अर्थात कमल। तो यहाँ कवि कहते हैं कि तुम्हारा धूल में लिपटा मिट्टी से सना शरीर देखकर ऐसे लगता है कि जैसे कमल तालाब को छोड़कर मेरी झोंपड़ी में खिलने आ गए हैं, मेरी झोंपड़ी को और मुझे धन्य कर रहे हों जैसे। अगली पंक्ति कि परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघलकर जल बन गया होगा पाषाण। परस का अर्थ होता है स्पर्श या छुअन, पाषाण का अर्थ है पत्थर। कवि कहता है कि हे शिशु, तुम में वह प्राणवंतता है कि तुम्हारे प्राणों की छुअन पाकर कठोर पाषाण, सख्त चट्टाने भी पिघलकर जल धारा में बदल जाए। अर्थात तुम्हारी मुस्कान में वह आकर्षण, वह मोहकता है कि कठोर से कठोर हृदय भी जिसे देखकर पिघल पड़े, भावहीन में भी भावों का संचरण हो जाए। अगली पंक्ति कि छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। कवि कहता है कि शिशु की जो मुस्कान है इतनी सरस है कि शुष्क कंटीले बांस और बबूल से भी शेफालिका के फूल झड़ने लगे। ये हैं शेफालिका के फूल। शेफालिका जिसको हम हरसिंगार और पारिजात के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ कविता कवि कहते हैं कि शुष्कता और नीरसता में भी शिशु की मुस्कान रस घोल देती है, भाव भर देती है।
आगे, तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष। बच्चे का कवि से परिचय नहीं हुआ है अभी, अभी वो आत्मीयता नहीं बनी है, इसलिए बच्चा कवि को पहचान नहीं पा रहा है, क्योंकि कवि लंबे मुद्दत बाद, अरसे बाद आया है और पहली बार बच्चे से मुलाकात कर रहा है। तो वह बच्चा कवि को अनिमेष देख रहा है। अनिमेष यानी एक टक, बिना पलके झपकाए देखता जा रहा है। कवि शिशु से पूछ रहे हैं कि क्या तुम मुझे पहचान नहीं पाए हो, इसलिए एक टक देख रहे हो। आगे कहते हैं, थक गए हो, आंख लूं मैं फिर। शिशु को एक टक निहारते देखकर कवि पूछता है कि क्या तुम थक गए हो, इस तरह अपलक देखते देखते क्या तुम्हें आराम चाहिए, मैं तुमसे नजरें फेर लूं। कवि बच्चे को एक टक निहारते देखने से आराम देने के लिए, उसे मुक्त करने के लिए अपनी नजरें दूसरी ओर कर लेना चाहता है, यानी उसका ध्यान बटाना चाहता है। अगली पंक्ति कि क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार। कवि कहता है कि इस मुलाकात में तुम परिचित न हो पाए, मुझे पहचान नहीं पाए, तो कोई बात नहीं, परिचय की ये जो गांठें हैं ये तो खुलती रहेगी, लेकिन उससे पहले तुम्हारी मनमोहक मुस्कान से मैं भाव विभोर हो गया हूं। फिर आगे कि यदि तुम्हारी माँ न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख, मैं न पाता जान, तुम्हारी ये दन्तुरित मुस्कान। कवि शिशु से कहता है कि तुम्हारी माँ ने हमें मिलवाया है, वही हमारे मिलन का माध्यम बनी है। यदि तुम्हारी माँ तुमसे न मिलवाती तो मैं तुम्हारी इस दन्तुरित मुस्कान को नहीं जान पाता, नहीं निहार पाता। इस मुलाकात से मेरी प्रसन्नता की अब कोई सीमा ही नहीं है। आगे कहते हैं कवि कि धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी मैं, इतर मैं अन्य। कवि शिशु से कहता है कि तुम धन्य हो कि तुम इस निश्चल, निर्मल, पावन सौंदर्य के स्वामी हो। तुम इतने सुंदर हो, तुम्हारी माँ भी तुम जैसा लाल पाकर, सुंदरता की प्रतिमूर्ति पाकर वो भी धन्य है। मैं तो चिर प्रवासी हूँ। चिर प्रवासी यानी जो सदा बाहर ही रहता है, बाहर ही घूमता फिरता रहता है।
परदेसी हूं मैं, इस कारण मैं तुम्हारे साथ नहीं रह पाया, तुम्हें जान समझ नहीं पाया। तुम्हारे लिए तो मैं अन्य हूं, इतर हूं, या कह लो कि मैं पराया हूं। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां मां की कराती रही हैं मधुपर्क। कवि बालक से कहता है कि मैं तो तुम्हारे लिए पराया हूं, क्योंकि मैं तो अतिथि की तरह हूं, अतिथि की तरह ही तुमसे मिल रहा हूं। हे प्रिय, हमारा संपर्क कितना कम रहा है, तुम्हारे लिए तो तुम्हारी माँ ही सर्वस्व है। उसी ने तुम्हें इतना स्नेह दिया, इतनी ममता उंडेली, आत्मीयता के साथ अपनी उंगलियों से मधुपर्क चटाया है। मधुपर्क जो है वो पांच चीज़ों से मिलकर बनता है, जिसमें दूध, दही, जल, घी और शहद मिला होता है। और जब बच्चा छोटा होता है, उसके दांत निकलते हैं, तब ये मधुपर्क बच्चे को चटाया जाता है। तो यहाँ कवि कहते हैं कि तुम्हारी माँ ने तुम्हें वात्सल्य दिया है, खूब ममता लुटाई है तुम पर, जबकि मैं अब तक इससे वंचित ही रहा, मैं तुम्हें वह प्यार दुलार नहीं दे पाया। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं कि देखते तुम इधर कनखी मार और होती जबकि आंखें चार, तब तुम्हारी दन्तुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छविमान। कनखी मारने का अर्थ है तिरछी नज़रों से देखना और फिर मुंह फेर लेना, और आंखें चार होना ये मुहावरा है जिसका अर्थ होता है आंखें मिलना। तो यहाँ कवि कहते हैं कि जब कनखी मारकर यानी तिरछी नज़रों से मुझे देखते हो और तुम्हारे से आंखें जब चार होती हैं, नज़रें मिलती हैं, तो तुम मुस्कुरा देते हो। कवि कहते हैं कि तुम्हारी नए नए छोटे छोटे उगते दांतों वाली ये जो मुस्कान है, ये मुझे बहुत सुंदर लगती है। तुम्हारी ये दन्तुरित मुस्कान मनमोहक है, आनंददायक है, सरस है, प्राणवान है और निश्चल है। तो ये थी आज की कविता और इसके साथ में ही हम समाप्त करते हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। नमस्कार।